ग्राम स्टेनिंग टेखनीक था ग्राम स्टेनिंग चाप्टर साल है यह एक बायोलोजिस्ट हुआ करते थे यहने हम लोग क्याते थे क्रिस्टिन ग्राम ठीक है गिवन बई क्रिस्टिन ग्राम तो ग्राम नहीं ग्राम स्टानिंग टेखने क्या होता था सबसे पहले उन्होंने क्या किया हीट फिक्स बैक्टेरिया और स्लाइड एस स्लाइड लो इस तरह इस तरह इस तरह होता है और बैक्टेरिया पक्ड़ो और उसको यहां पर लगा दू ठीक है डूसरा था अग्ड इसके बाद वाली स्ट्रेप क्या है एड क्रिस्टल वोयलेट कलर टू इट और इसी को हम लोग ग्राम क्या किया क्रिस्टल वोयलेट यह डिबबा है इसमें क्रिस्टल वोयलेट कलर का एक स्टेन है स्टेन समस्तों कलरिंग एजन्ट उससे इसमें डाल दिया अब जो डालेंगे तो यह कैसा हो जाएगा अच्छा चलों दो स्लाइड ले ले लिए इसमें डाला तो यह पटिक्लर बैक्टिरिया इस कलर को पिक करेगा अब वोयलेट इग्जाक कलर तो नहीं है लेकिन इसे कंसिडर करो ठीक है अब क्या होगा इसके बाद तुम क्या करो वाश कर दो पानी से इसको मतलब एसा नहीं कि तुरण थड़ा तो इसको छोड़ो थोड़े लिए leave for 30 seconds नील डालते ओना कपड़े में बस ज़ाई कर रहा है सफेद कपड़ा है उसको नीले रंग से रंग दिया तो दो कपड़ा है ठेक है तो लो में नीले रंग से रंग दिया लीफ फोर 30 टो 60 seconds फिर प्र क्या किया wash ठीक है विस वोटर पानी से से दो दिया अब दो दो जो एक्स्टरा उधर ना हट जाएगा कैना क्या होता है कि कई बार नील पाई की बर में नावक से पाणी ब으लाद फोड़ पाणी बहां už दाल देता हैं जो इधर ऊधर हो औंधर उधर आई बैसाई हटाने क्लेए उसे पानी के साथ दोदिया इसके बाद फिर क्या किया था एड़ ग्राम आयोडीन टो इट देखो यह यह जो बना था ना कुरिश्चन ग्राम इसको अपने नाम से बहुत प्यार था इसलिए हर जगा ग्राम ग्राम वर्ड यूज किया है ठीक है तु यह घ्राम हो डालका जैसे नीले रंग को अपने कपड़े में पूरे तरीक exact कर देना त्रह माल लो ९ह कराते ना कपड़े की डाई कराते हो नो कपड़े की तो डाई कराने के लिए या फिर आप यह समझो जब हेर कलर लोग करते होंगे तो उस हेर कलर में fixative नाम का भी कुछ होता होगा ताकि color को fix करे कुछ दिन के लिए ठीक है वैसे यह क्या है इस मैं ने बैक्टेरिया हमें मिलेगा इसी दिये दो तरीकिक का सै एक वैक्टेरिया वह होका जो इस color को पूरे तरीकी से ले लिया होगा एक एक और ठाने तक है शेटन या अल्कोहल ओर अब देखो मालो मेरे हाथ में मैंने वस दिन दे बताया था मालो यहां पर मालो कुछ है तिक है और मेरे इस हाथ के नीचे मैंने अल्री इंसर्ट कर रखा एक सब्सक्राइट को देखे तो जब मैं पढ़ने डालूंगी इस हाथ में और इधर क्या क्या पॉडंस लगा दिया तो जब इधार ळूंगी कलर फ H लगा रहेगा अंदर तो नहीं जाएगा तो जब पहले मैंने पानी से थोड़ा से दो दिया जो एक्ष्रा लगा हुआ हुआ हो फिर क्या क्या आयोडीन डाल दिया ताकि वो कलर को पूरा फिक्स करें अंदर तक ठीक है अब क्या क्या हमने ऐसे टोन से दो दिया नेल या अश़ी टोन से हम लोगो घाड़ करता और के पूर से हटा देगा अंदर जो गया सो घया तो हम लोगो तो वहां दो तरीके hmm एक जिसने इस color को ले लिया होगा तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं gram positive जिसने color ले लिया ठीक है एक बातिया मिलेगा जिसने color नहीं लिया do not take crystal violet stain इसने क्या किया take crystal violet stain इसने crystal violet stain लिया और इसने नहीं लिया जिसने नहीं लिया उसको हम लोगों ने confirm करने के लिए कि सच में लिया है चाहने लिया है अच्छाई बात बताओ blue color के कपड़े में light pink color का चीज अगर डालोगे तो दिखेगा blue color है उसमें light pink डालो नहीं दिखेगा लेकिन जिस white color में light pink डालोगे तो दिखेगा तो इसमें already कौन सा color जा चुका है crystal violet ठीक है और इसमें नहीं गया है हुआ एक ता उन्हें है तो कौन सा डाई डालोगे सैफ्रेनी नाम का एक डाई आता है सैफ्रेनी दाई इसमें जैसे ही लाल कलर का सैफ्रेनी डाई डालोगे यह है है यह क्लार को आपने क्या किया सप्प्रणीन डाइल दिया तो यह क्या परחrub tOkay यह इसमें ब्लू और एड़ी था तो डालके भी फायदा नहीं है, क्योंकि वो लेगा ही नहीं, लेकिन ये जिसमें ब्लू नहीं था, उसमें अगर तुम लाल रंग डालोगे तो वो ले लेगा, तो ये था ग्राम स्टेनिंग टेक्निक, अब क्वेशन ये उठता है, कि क्यों एक बैक्टेरिया ने कलर लिया, और क्यों एक ये नहीं देया थेक ये टेकनिक लिखो, जल्दी से लिखो, बाते लोगों ने लिख रखाया, यह एक काम करना हे ये लोग से लिख लेना, ठीक है, मैं आगर बाध, अभी देखो, माने क्या बताया, एक बैक्टेरिया ने कलर लिया तो क्यों लिया, एक यउ नहीं लिया, तो जो ग्राम पॉजटिव बैक्टेरिया है उसके पाद क्या होता है यह सल्वोज बिसक्लिए इस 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 यह जो लेहर है इसे हम सल मेंब्रेन बोल देता है उसके उपर सेल्वोल किसका बीच है मदब क्या-क्या चीज़ता बनाओ प्यप्टिडो ग्लाइकन प्लेज रिप्जिन की कोई क्या सुद है दूसरा देखो ग्राम नेगेटिव यह सल में देन है ठीक है दस यह वाल आपका प्टी डोग लाइकन वाली लेए यह यहां पर थोड़ी ठीक है यहां पर थोड़ी ठीक है यहां पर थोड़ी तो यह क्या चल्वोल किसकी बनी है प्रटी डोग लाइकन और यहां ऐसा टिकोई कैसीद में दी ठीक है लाइक अलावा एक एक्स्ट्रा लेएर किसका है लाइपो पॉलिव सैफिराइट का अब इस लेएर के कारण क्या होता है जो कलर है वो अंदर तक पहुची नहीं पाता है ठीक है जो कलर यह ले रहा लेक्न इस लेयर के कारण कलर अंदर तक पहुची नहीं पाता है जिसके कारण एक क्या होगया ग्राम पॉच थे और एग्राम में रहें नहीं आदे सबसे पहला डिफरेंट कि प्लांट सेल में जो आउटर स्ट्रक्चर होते क्या बोलते हैं जाल वॉल ठीक है क्यों बैचारी के पास सेल वाल है और हमारे पास नहीं है बैचारी क्या वो लोग तो विद्टतास्तू कर ये एक्स्ट्रा गेन कर गया है इन्हें रहना है कहां एक्स्ट्रीम कंडिशन्स में एक्स्ट्रीम कंडिशन्स क्या हो सकता है बारश साइक्लोन फिर वेंड फिर कभी बहुत जादा extreme temperature ऐसे रहना है तो इनको कुछ extra चाहिए ना जिससे कि यह survive कर पाएं उस extreme condition को हम लोगे पास क्या है हम लोग के पास पैर हाथे भाग जाएंगे हम लोग ठीक है तो we have the second layer जिसको क्या हम लोग क्या बोलते है cell membrane तो इनके पास भी cell membrane होता है cell membrane का दूसरा नाम plasma membrane यह सेलवोल होता है किसका बना होता है cellulose का cellulose और यह हां फॉस्पोल लिपिट की बाई लेर होते हैं और भी उसमें बहुत सही चीज़े प्रोटीन है प्लस ग्लाइको लिपिट है ग्लाइको प्रोटीन है इस तरीके से इसमें कोलेस्ट्रॉल्स है लेकिन अभी अपने को बस primarily इसमें क्या है लिपिट कि गयरा सट लिपद और वाई लेयर को इसके स्ट्चिर तो को डीटियल में देगा यहां पर जिस अन्टर पे स्टुक्चिर है ऐसे क्या कहते है विफे और यह यह ईंथी जो न्यूक्लियस है यह तहां पर जैसे न्यूक्लियस विच इंट्रिक है यह इनकी न्यूक्लियस है पोजिशन क्या है सेंट्रिक क्यों बीच और बेच और यह क्या है इसको एक बड़ा से वेक्यों किनारे धक करें दिया वह था तो इससे क्या हो गया यह साइड में आ जिसे हम लों क्या बोलते हैं पेरिफेरिक या एकसेंट्रिक ठीक है इस तरीकरे के न्यूक्लियस को मुला क्या बोलते हैं पेरिफेरिक या एक्सेंट्रिक अब इस नूकलेस में देखो यह लगतार इसके उपर एक कवर चड़ी हुई है और इस कवर से एंडोप्लाजमी नियमिडर संधिए अराइवन से है तो हम यह क्राको सकते हैं किढ़ ऑन् जैसे हमारे बॉड़ि में इसे हम एंडो सेलेटन में इंदर भी पढ़ टेंट है कि यह हमारे बॉड़ि के बॉण supporting structure है लंबे लेवल पे तो छोटे structure पर ये भी एक supporting तो वैसे इधर भी है सेम चीज़ अब ये जो structure है इसे हमने क्या कहा इसे हम ने क्या कहा वीज अधर दा क्यों केरे मैंने बता है अगर माल लो यह white कलर का बोर्ड है इसमें white कलर की कोई structure रख दो देखेगा नहीं वैसे अपना जो न्यूक्लियस है जैसे अपना से कलरलेस है ये भी कलरलेस है तो देखने के लिए मुझे इसमें कोई कलर डालना पड़ेगा ठीक है तो इसलिए इसका नाम क्या है आपका न्यूक्लियोलस क्या है दार्कली सेंड मटेरिया यहां पे एक लिक्विड भरी हुई है इस लिक्विड का क्या नाम है यह उक्लियोफ्राज्मी सेम वहां भी वाई ही है यहां पे धागे जासे स्ट्रॉक्चर है कि वह माटिन फाइबर ठीक है समझ रहा आप और यही प्रोमाटिन फाइबर सेल डिवीजन के टाइम एक शेप लेता है जिसको क्रोमो जोंस को होता है तो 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 क्या होता है वह जो दागे वाले स्ट्रॉक्चर है वह इस तरीके twist में दिखती है और इसी क्या बोलत है क्रोमोड़ी और यह हमेशा क्या होंगे पेर में होंगे ज्यादा डिटेर में पढ़ेंगे यहां जो लिक्विड भरी है स्धिल के अंदर इसे क्या बोलते है इस्ट यूप लाज में और इस लिक्विड को और इस लिक्विड को मिला के बोलते है प्रोटोप्लाजम क्या हूँ नूक्लियो प्लास्मा प्लस सैटो प्लाग में यह किसमां दिया था पूर गैंटी जे इफूर कocy Sn इसमें ट्रोटोप्लास्म टर्म दिया था और इसके को जो क्या बोलते हैं लिविंग मटेरियल आप देसल या लिविंग कंटेंट अप्टेंट अप्टेंट इसके अलावा एंडोप्लास्मिक रेटिफिलम दो टाइप का होगा एक जिसके ऊपर राइबोजोम इस तरीके से होगे है ठीक है तो देखो राइबोजोम जो होता है आपको पता है राइबोजोम प्रोटीन बनाता है तो राइबोजोम खुले में भी आसे रह सकता है और बाइंड भी रहता है ठीक है तो खुले वाले राइबोजोम को आप क्या बोल सकते हो फ्री राइबोजोम और इसे आटाच बोल सकते हो ठीक है यह किसके साथ है एंडोप्लास्मिक रिटीकुलव मगCheck जलंग किसा नाम हो गया रप्ष एंडॉ प्लाज्मिक रेटीकुल्म अररसी रफ अंडवर रिटीकुल्म कि बनाएगा प्रोटीन जिस अंडवर्टमिक रेटेकिलं के ऊपर आध्य होते है तो तो से क्या बोलते हैं, समूथ हेंडोप्लास्म मिखरेटीब, क्या बनाएगा फैट, लिपिट, प्लस, डीटोक्सिफिकेशन में भी इन गॉल्ट है, ठीका ना, लिवर में, कैसे, पहां, उसकी भी, वह, क्या करता है, बेसिकली डीटोक्सिफिकेशन मेचलब वह दीटोक प्लाजमिक रतिकिलम क्या बनाएगा बनाने वाला बात अगर बोलो तो यह है बनाएगा क्या आगर टैक्टी है तक तरीकिंग सिधग ब्रुटीन जो होता है वसी 14 manufacturing unit होता है अब इसकी अलावव क्या होता है इस तरीके का एक structure होता है जिसे हम लोग क्या बोलते है Mitochondria जो energy currency of the cell होता है ठीक है सारी जो ATP synthesis होती है वहीसे जगह पे होती है इसलिए से हम लोग energy currency of the cell भी बोलते है next क्या है एक इस तरीके का structure होता है क्या बोलते हैं गॉल जी गॉल जी बोड़ी ठीक है प्रोटीन बना यहां प्रोटीन जो होता है आपको पता होना चाहिए हमारे बोड़ी में जैसे प्रोटीन जो सबसे पहले बनेगा वह primary structure में बनता है है ठीक है अब वो जो primary structure है वो हमारे बोड़ी का पार्ट नहीं होता है जैसे कि माल लो इस तरह किसे हैं यह यहां पे बहुत सारे amino acids इसको आप प्राइमरी structure बोलते हो प्राइमरी structure नहीं हो हमारे बोड़ी में जो भी प्रोटीन हो प्राइमरी structure के फॉर्म में मिलेगी वो पर कोटिनरी स्ट्रॉक्चर के फॉर्म में मिलते हैं कौन कॉन सा स्ट्रॉक्चर हो सकता है सेकेंडरी टर्शिरी या कॉट्णरी जैसे सेकेंडरी स्ट्रॉक्चर में जो लोगों ने पढ़ा उनके लिए बात आल्फा हेलिक्स होता है सुना और ब्लीट बीटा प्लीट तो आ आल्फा हैलिक्स दो तरीके से हैं दो हमारे बॉडि में क्यासट प्रोटीन हो सारे के सारे राइट हैंड宮 ठीच है दूसरी स्टप्चर क्या टौषरी प्रोट्स टौषरी क्या जब बहुत सारे आपके secondary protein जो है वो attach हो जाते हैं अलग-अलग bond से तो हम लोग क्या बोलते हैं tertiary protein tertiary protein क्या क्या manufacture करता आपके body की जितनी enzymes है जितने भी आपके body में receptors है वो सब क्या होंगे tertiary protein होंगे quaternary protein में क्या है जब बहुत सारा tertiary protein आपस माटाच हो जा तो आप क्या बोलते हो structure है तो मैं क्या बता रही थी गॉल्जी बोड़ी गॉल्जी बोड़ी क्या करता है यह प्रोटीन बनाया endoplasmic reticular इसको maturation कहा होगी गॉल्जी बोड़ी में तो basically हम लोग क्या बोलते है इसमें यह involved है गॉल्जी बोड़ी पैकेजिंग करेगा शिपिंग करेगा ट्रंस्पोटेशन करेगा कौन किस चीज़ का प्रोटीन का और उधर से क्या रहा तो वह दोनों को इसमें package करके फिर उसमें changes, modification लाके जगा पे पहुचाने का काम किसका है गॉल्जी बोड़ी का ठीक है बनाने का काम एंडोप्लाज्मिक रेटिकलम का जगा पे पहुचाने का काम गॉल्जी बोड़ी का समझें इतना दूर अब next है क्या इस तरीके का एक structure होता है जिसे हो की हम लोग लाइजोजोम बोलते हैं लाइजोजोम क्या है फ्यूसाइडल बैग अप दे सेल्क ठीक है बेसिकली यह जो लाइजोजोम है आपका बड़ी में वह अलग अलग टाइप के एंजाइम्स कंटेंड करते हैं वह आप सीखोगे जैसे जैसे उस दिन बताया था ना नूक्लिए लाइज, लाइपेज, एमाइलेज, है ना बताया था ना तो यह क्या करता है इसके पास भी वह सारे एंजाइम्स होते हैं मालो मेरा माइटोफांड्रिया खराब हो गया सेल का कोई पाट तूट गया ठीक है तो वह अगर सेल में अंदर हैगा कैंसर हो सकता है ना तो इसको करके खतम कर देना है तो कौन करेगा लाइज असे क्या बोलते हैं स्यूसाइडल वागों क्यों स्यूसाइडल वाग क्याते हैं कि इसे जब वह खाएगा तो खुद को भी वह डिस्ट्रॉय करेगा बेसिकली यह एक तरीके का मानो बं है मानो बं सुना है मानो बं क्या होता ह जब कोई इंसान जिसे कि हम लोग sleeper cells भी बोलते हैं sleeper cells क्या होता है sleeper cells खुद को तो डिस्ट्रॉय करते हैं अगले को भी मार देते हैं तो यह क्या है इनके पास enzymes वो सारे enzymes जिसके की यह सारे structure बने एक बात बता हो हमारे body में कोई भी चीज किसमें बने होगा प्रोटीन के बने होंगे lipid के बने होंगे sulfate होगा phosphate होगा यही सब है इसी सब चीज का बना होगा ना body carbohydrate का तो इसके पास क्या है carbohydrates यानि जो carbohydrate को break करेगा nucleases जो nucleic acid को तोड़ेगा lipases जो की lipids को तोड़ेंगे amylases जो की carbohydrate को तोड़ी रहे इसके अलावा hydrolases phosphatase यह सब है यह क्या करेगा यह सारे चीज को तोड़ देगा तो माल लो यह mitochondria को इंगल्स किया तो mitochondria यही सब चीज से बनाएगा ना destroy हो जागा लेकिन बेचारा खुद भी तो यही सब चीज से बनाओगा खुद भी तो यही सब चीज से बनाओगा तो क्या होगा destroy होके खतम कर देगा उसको तो आपके दिमाग में यह सवाल आना चाही था कि माम तो यह survive कैसे करता आपने तो कहाई उसके पास यह सारे एंजाइम से तो initially वह सारे एंजाइम इन आक्टिफ फार में रहते हैं बाद में जब यह इसके साथ attach हो जाता है तो उसके अंदर मतलब क्या होता है कि वह active हो जाता है जब जाते हैं वह सारे engines और खुद को तो destroy करता है उसे तो destroy करेगा और खुद को भी destroy कर लेगा इसलिए क्या बोलते हैं suicidal ब्याग होते हैं ठीक है और कौन से structure है centrioles हम देखो यह structure एक दूसरे के क्या होते हैं perpendicular होते हैं इससे क्या बनता है cell division के time हम लोग को spindle fiber की जरूरत है अच्छा बात बता है यह एक ऐसा structure है मालों यह मेरे chromosome से इसको अलग करना है तो यहाँ पर बीच से आप अलग करोगा ना separate इसमें धागे जैसे structure इससे अटाच होती है ठीक है जिसे कि हम लोग क्या होते है spindle fiber तो यह spindle fiber के formation में कौन इंवाल्ड है यह सेंट्रियों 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 सेंट यहां पर होगा inclusion spotty ठीक है यहां पर क्या होंगे inclusion spotty यह जो दिखाया यह क्या दिखाया आपके NCRT ने अपने डाग्राम में दिया है माइक्रो विलाई लिखा होगा ठीक है ना सेल मेंब्रेन के in folding हो जाती है और वोट अब्जॉट्शन के लिए कि क्या है तो दिस इस वाट माइक्रो विलाई इतना समझ गया हो यहीं सारे स्ट्रॉक्चिस यहां पर भी यहां पर एक अडिशनल स्ट्रॉक्चर है जिसका ना एक बात बताती हूं यह जो हमारे बोड़ी में जान्व दागे बनते ना जिसे हम लोग क्या बोलता है आस्ट्र टाइप ऑफ डिवेजिन तीक है यानि इस पिंडल फाइबर बनते है और और इनके पास क्या होते है यह अनस्ट्रोल होते हैं फ्लाट सेल्स में क्या होते है कि ऊनस्स्राल इसले क्योंकि इसमें अस्ट्रेस नहीं बद्धा जिखो बिसिया. आया माझलो पहले आपको यह संट्रिक्रील भवाइन यह तो इसंट्रील डिवाइन होती है य애नि रिप्लिक्येट करती है। दो में डिवाइने इस से पहले फोटा जोटा रे निंगलता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं sowra युच अप्रम दो निकला है ईसलिए एम्फियस थाम ही बात अब उसके बाद क्या निकलता हैक बड़े बड़े चाहशे धागे इस धागे को क्या बोलतो हूं? स्पिंदल फाइबर समझ हो यह बोला? यह central रिवाइड किया, दोमे डिवाइड किया इस से पहले ऐसे छोटे-छोटे रेज निकले छोटे-छोटे मुच फिर बड़े-बड़े मुच समझ रहे हो? बस ऐसे याद रखना है चोटे मुच और बड़े मुच उनको क्या बोला एस्ट्रल एस्ट्रल रेज्ट और बड़े-बड़े मुच को क्या बोला स्पिंडल फाइबर ठीक है कौन कहां बनता है यह सिर्फ अनिमल सेल में सेंट्री वाल्स होते हैं यहां पर क्या सब डिविजन होता है सेल प्लेट की लप लेट की मेंसन शुटि वहां दो तो टो एक दौ की योपर एक मैंब्रेन होती है क्या बहुत और यह रहे है माटेियलल है चाहिए जेनरलियों वेस्ट मटेरियल है कई बार लेकिन समाइनो अस्थ Rainbow जाताएतं हैं वेक्टमीन मिनरल भी हिल जाता है यहां वेस्त मटेरिल भड़े चाहस है आए तो इसे हम लोग सैब भी बोल सकते थे आप इनके अलावा यहां सेंट्रियोल्स नहीं होगा तो लिएक़ दू नो सेंट्रेब होगी वह सारे इस्ट्रक्टर होंगे साथ में तथास्तू करके एक और structure लेके आएं जिसे क्या बोलता है chloroplast chloroplast क्यों है photosynthesis के लिए तो यह देखो सिक्खे के ऊपर सिक्खा जैसा structure होता ही है हर एक सिक्खे को मतलब इस तरीके का structure है ध्यान दों के 11 वाले बच्चे इस तरीके का structure है हर एक को क्या बोल रहा है ग्रैना ठीक है और पूरा मिला के उल्टा हो गया हर एक को थालाकोईड ठीक है और पूरा मिला के ग्रैना समझ में आ रहा है सिक्खे के ऊपर सिक्खा रख दो हर एक सिक्खे को पूरा मिलागे क्या बोलो ग्रैना अब यह जो थालाकोइड है आज में बढ़ाऊंगे आगे फोतो सिंथेसिस वाली प्रोसेस का होती है इसी में होती है इग्जाट्ली मैं बताऊंगी कि वहाँ पे अप्रीस पार्ट है नौन अप्रीस पार्ट है वेल कम तुदर लेकिन इस परी आप सी जों से इसमें एडिश्नले देखलो सिखीरियो नंशा, स्विरीयो जो, सिर्क या पर आप सी जों सा कि ते ग्रोसी जों शिक्रावस्ण है आप सा कि वह रखेसे ना चारा भार्ट है दून हो आप से पहले कॉयं और प्लाग्मा में जी ने पार दूम है ? या प्लाज्मा में देन क्या का सेलेक्टिव परमेबल यह वर इसे हम लोग सेलेक्टिव परमेबल भी बोलते हैं और सेमी परमेबल और सेमी परमेबल हाँ यह बहुंत एल सब्सेपाध काई और हम सब्सेट इस को क्या है इस्ते इस अब सेमीपरमेबल क्यों बहुत प्रॉपर में इसका इसलमेबल क्यूं है इस तरह इस ऴल्रटिव मेंृव भी इसाम sites ऐस आ इसमें क्या होंगे पूर होंगे ना थोटे छोटे पूई सब उसकांच इसके अंदर आ रहा तो छेट जैसा स्ट्रक्चर होना थे ना तो इसमें छोटे-छोटे ऐसा एक्टम माइन मुंस से पूर थे ठीक है यह सारे पूर्ट अब देखो यहां पर मैं आ हुआ करो हुआ अब अए भी किई इनमें से면 से कॉ उन को अबगे यह पोर पोन को वक्ला कर सकते है किसा कि क्या हो ऑ यह चीवैसमुंक क्लूर्ट सेस्पास आा तो अरुकिन मौन लो बीट इस एपुचे है और यह क्या है? aurait.t किसको करना जहीं एक्रोस? patron ABC को किसको नहीं नहीं करना जहाए तो अगर कोई ची sesi מी प्रमियवर होता है तो इसके बस यह है कि pore size कितनी बड़ी है왔. अगर वह பय्यूसोर , वह enter कर जाएगा और selective parameter बढ़ने का मतलब selective चीज ही घुशेगा, selective चीज मतलब ये ये ये, क्या से घुशेगा, तो क्या करेगा, आपका cell में दे, माल लोगी इसको घुशना, ये अपने में ऐसे infolding करेगा, ठीक है, इसको लेगा और cell के अंदर, तो इसी क्या बोले, endocytosis किया, क्या बोले, endoc सब्सक्राइब, तो हमारा जो प्लागमा में बेर है, selective फर्मियब, क्योंकि selective चीज ही, enter का सब्सक्राइब, एक तो चाहन सो, माल लोग, this is my end, एक ये उपर shell लगी होती है, तो आप क्या बोले हो तो उससे हो क्या है, selective फर्मियब, तो कि नहीं हो सकता है न, उससे में में बे लेकिन जब आप इसे डाइनुट एस्टियल में जान देते हो कि इससल मेंब्रेन डिजॉल्व हो जाता है ऐसा नहीं किसल मेंब्रेन तूटके यॉक बाहर आजाएगा नहीं लेयर होती है और लिपलिपी हो जाती है ठीक है लिपलिपी समझ रहो जाता है तो उससमें वह क्या हो गया है पहले जब उसके ऊपर छिलके थी तो सब चीज नहीं हो सकता था लेकिन जब लिपलिपी हो गया और सबस्टांट एंटर कर सकता है तो आप उससमें क्या होते हैं वह सेमी पर्मियब्र होगे ही दिरेंटमन में अ गया स्लेक्राश म्यां अब क्या है यह प्लाजमा प्लान मेइम टीकिंड सबय प्लाद्मा मेंब्रेन के स्ट्रॉकचर को देने के वह प्लाद्मा मेंड सु महीं कैसा बना हुआ है HIS 300 तो 500 model वा प्रपोर्ट तो कितमे model प्रपोर्ट किया गया more than 300 या 500 मॉडल मॉडल वा प्रपोर्ट लेकिन बेस्टूटर मॉडल कॉन कॉन से अब बेस्टूटर मॉडल तीन मिलबात तुमें देवा तीन तूटेबल मॉडल है जो कि इसका स्ट्रॉक्टर बिताएगा कि कैसा होगा एट है अपका को स्टैंडविच मॉडल दूसरा कॉंचा है पूंचा है यूनित मेंब्रेन दूसरा को स्टीम कमि मेंद हां द्रीकॉंट विलबॉंच ओन्युज के इन अपकेव डाहक टो पर स्ट्रॉट पहें जो प्राइं तुम कि यह कुछ बाते बोली गई होगी इसाले मॉदल तो एक होगा तो आज वह में पता चल गया कि क्या का होना साहिए फ्लाज्मा मेंब्रीड तो इसके कैसी आज तो चाहिए उसके प्लाज्मा मेंब्रीड यह को मतलब बात ऐसे ही है वालो आपको बोलागया कि जन्रेटर बिले 嗎 जन्रेटरकं मॉदल बनां ऐसा राइन मॉदल बना ओकि एक से vert definite सेलेक्ट टों्यब कि ट्रेक्टेड पर्मेबन यानिकि वो प्रेक्टेड पार्टीकल को नियां अंदर आने जरू है कौन कौने से लेक्टेड पार्टीकल है हो ने दीचिता यह दूसरी क्या है क्वासिआ वेजेदेड बॉर और शेंदेड क्या है पोस्पोलिपिट तो प्रोटीन रेशियो वेरियेबल होने की मैं बताऊंगी कोटी फ्लूइट समझ लो क्या हो जेल देखा जेली खायो अबर अगर तुम मालो ब्लूबरी की जेली आपके पार और ब्लूबरी की एक ड्रिंक है ठीक है मतलब लिक्विड रिंक और एक जेली दो जेली को क्या बोलोगे पारी हो फ्लूविड तो नहीं हो क्या है क्या है फ्लूइट है सेमिफ्लूइट में सुझ नश वे लेसर रेक। वारियेबल अ फॉठ पराफॉल भेड तो प्रोटीन वेश्यो एसा होने से मतलब मेरे मॉडल एग्राट्ली क्या से होंगे तो पहले तो सेलेक्टिफ पर अर्योगल होंगे यह वाले बाट आप है मैं छोड़ देते हूँ क्योग यह मेरे तीसरे पॉइंट पर आगाई तो प्रोटीन वेश्यो और तीसरी दाइनेम मेरे जो मॉडल होंगे उसमें यह तीन बात तो होनी ही चाहिए हर हाल में कि वह सेलेक्टिफ परमेबल हो फॉप्रोटीन रेश्यो अलग अलग हो और डाइनेमिक समझ रहो एक स्टाटिक होता है रुखी हुई कि इसको में क्या बोलते स्टाटिक और जो मोविन हो से क्या ब दिया था डानिली डास्टिल में से वाद लोगों को ताइम देती ही जूल इतने के सिर्क्यों लेखते हो है लाजमा है में क्या पॉस्पो लिपिड का बहुत होता है ज्यादा यह में बताऊंगी बहुत बीटेल हो लेक्षीन का जब इस बात को दिवाने सब्सक्राइब इ और यह क्या फाटि एसिद्टी चेल इसमें गलिसरॉज यह यह क्या आपके है फाटि एसिद चेल इसे दो तरीकियों इसमें एक चेल है सब्सक्राइब की और एक चेल है उन्सार्टिश डेखो कर देखो मैं कुछ बेसिक बाते बता देती हूं स्याट्यूरेटेट इसे और अन्साटूरेटेट इसे मुझे जा लेटेटेट इसे जो है वो सिंगल बॉंड का होगा पठा है ला जब आप सब्सक्राइब कंपांड बेगर अपड़ रहोंगे तो पता होगा ना स्याटूरे यहां पर पढ़ने हो लेकिन यहां पर कुछ और है यहां पर बस आता है अगर फैंट करें आप यह सिंगल बोलत है तो आप या बोलोड है पृस्ट्रेट इसे डेलिया ट्रिपल बॉंड हो और या पूल होटेड हो लूट नर आपके परईजार्ट ट्रिया सबित इसे क्ग इस बादे बीज़नों आधे बीज़नों आधे, सब्सक्राइब बीज़नों आधे, सब्सक्राइब हो आधे, इस फॉर्मूला होता है, TN S2N O N पाटे इसका फार्मुला किसमे ओवो अगे? फार्मुला बनाओ TN S1 O2 P16 S32 O2 ठीक है? अन्सार्मुला का इजामपल TN S2N minus 2X O2 ठीक है? ठीक है? इसमें क्या अन्सार्टिस साटी है? मैं ऐख लेंगे दीक है केज़े दो ठीक है? जिसमें की एख? 2 double bond है कितना double bond है? 2 double bond और ये कितना अथारा कारवन का उन्ता? पाटला हो अथा? C-A-P-H 36 2 x 18 minus कितने डवल बंड 2 2 2 2 2 और 2 फॉर्मूला क्या मैंना c 18 s 34 s 36 minus 32 और 2 ठेक्या अभी ज्या है यह यह साचुरेटेड हो और यह है अंसाजिवर्ट सबिकित एसेज की कि मेंडे को इसके मैं होते है या लो न से फंकिर सपॉइब यह पाटी अश्चिट की यही चेंग बता लिए एक क्याता है प्लूट से बना होता और एक अब यह इस इंफार्मेशन पर आने हुआ बस आप लोग जांते हो इसलिए में बता है तो क्या बताया और दो फैटी असित की चेंग अब इनके मॉडल के फॉड़िक हम लोग क्या बनाते हैं मॉडल बनाते हैं अच्छा इक और बनाते हैं फॉस्फोलिपड क्यासे अंपीफेटिक हो एक जाए इसे इसके हैं ओडैर जो प्रित दो आथेस तो यह वाला जो है यह इसे अंतना यह हैँ यानि पानी को लर लाग करता है और यह हैइड्रोफोबिक उस्ता काता लुदा क्लेश आकम हो अभी इस नोडल को बनाते हैं क्या भूल रहा है प्लाज्मा में अग्मेड पॉस्पोलिपिड बाइले अरे इन दे फॉर्म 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 बाइले अपिपटिक इन लेचर है प्रोटीन आलपा ग्लोबिलल है जो दोनों साइज में आरेंज तो यही बोल रहा है कि सब्सक्राइब में है दो यह बनाते हैं अवि यह बनाते हैं नहीं है कि फार ईजीं दो इस भी धुटाइब को ऐसे बदें अब इसकार इवन में में बताउंगे वने रहा तो इसके में बास किर जएbaar की प्रोटीन आलपा ग्लोबिललल है आलपा ग्लोबिल आजी और दोनों साइड अदेंजिए इधर भी और कि अधर इतनी बात बदे और प्लाजमा में अब यह मोटन क्यों फेल हुआ इस पर देखते हैं इमने देख्टर उसके शीचर बताया था क्या बताया था selective परमियेबल यानि selective चीज की एंट्विश वो selective चीज क्या होगी पानी या लिपेड दूसरी मत्क्यादी वेरियेबल फॉस्पोलिपेड तो प्रोटीन रेशियो और शीचरी बत्क्यादी डाइनमिक्स यह बताया था पहला पॉइंट लेक्टिव चेक करते हैं कि यह मॉडल जो क्यारेक्टर इसके स्वीचर वस्पे माच करें कि नहीं सब्सें बोल रहा है इस अलेक्टिव परमिया बद्वाटर लिपिड हैंटर सब्सक्राइब करता है चलो देखो और या लिपिड वाल करूं यह घ्रक्टिव पताया यह आज तो नहीं बोला यह थू नहीं तो आपके यह थो घ्रक्टर चैना और यह थो फोबिक कहीं लिपोफिलिक यह थो नहीं बोला है तो इसां अड़नों चलो यह जो लधा है यह पानी को मालनों मैरे है एक क्षुत आँगा कहीं वोला उन्होंने होडल में कहीं लिखा वार नाइच पहले पॉइंट में फिए दूसरा क्या है वेरियेबल फॉस्फोल अपिट्ट प्रोटीन कितने हैं एक दो टीन चार पांच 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 दस और प्रोटीन एक दो टीन चार पांच छे साथ अब बार बदाओ रूम में बलून है कितना से जब तक बाहर से कुछ डाल जाल लियेगा नहीं तक तक लिखेगे कर दोला है इसमें क्या कोई भी चीज मुविंग बता जाना इन्होंने कि एक वाथि फ्लोईड मॉडल है नहीं ना इस प्लोईड मॉडल नहीं यारी यह क्या था बोल रही है इस ट्राटिक रूपा मॉडल है क्योंकि देखो मैंने क्या थे बोला कोई चीज मूब करेगा इधर से उदर हिलेगा तब तो इसकी क्या होते है नहीं तो यहां तो यहां तो यह बिल्कुल नहीं कर पाएगा तो इस पॉइंट पर भी यह से रहा है कोई कि नहीं कर रहा है तो वह क्या है रिजिल इस्कुट्चर रहना ताइनमिक तो नहीं है कोई चीज में मूवमेंट होती तब तो वह आप बोलो कि वह यह वाली और यह वाली और यह वाली अच्छा यह भी सही है कि प्रोटीन आल्का ग्लाविलर नहीं पर देगी है और आधर साइड में अरे यह यह भी मैं मान दूँ ठीक है यह भी ऑल्मॉस्स सही है लेकिन इनके इंटर्प्रेटेशन वहला से यूगि इन्होंने कुछ पॉइंट ही नहीं डाला अपने बातों को यह सारी बाते मतलब इनकी पॉइंट सही है लेकिन गलत क्या है इन्होंने और एच्छा शोज़िवें पर को यह दो रहां पर यूवित में यह तो यहां पर इस अश्ञा पॉइंट गयं नोगो अ मॉदल कि यूनिट में मॉडल किसमें लिया था रॉबट से भाई रॉबट से इससे आपके बूट मतल्ब नीट में कॉशन नहीं एंगे प्रोड मॉड़ायक मॉडल के रहें रहें प्रोड में चुर्ण फ्रीट में चाहिए। यह वाला मॉडल वनालो बीटा फाइबर्स यानी फाइबर्स होती हुआ यह वाला कि फॉस्फोलिपेट्स बाइबर्स यानी कि फॉस्पेट्स यानी कि दू एंड होंगे दू फोल्स होंगे एक क्या है फाइड्रो फिलिक और एक हाइड्रोफोबिक पर क्या कहा कि यह जो प्लाजमा में इसकी साइज क्या है 75 तू 100 अंस्टों इक है यह भी होटीन भी लगे ना अब इचरा हमलों क्या चरक्तर अपना जो मॉडल योट्टे क्या क्या था पॉस्पोइंट्स प्लेक्तिव को प्योंगें यानि क्या क्या वाटर और फैट तो यहां से उठाओ इसली अंदर पानी वाटर यहां तक तो है और इसके बार नहीं आएगा यहां था प्रोटीन राशियो नो देखो प्रोटीन जिपने एक दो दीन क्या चाल काथ नो जाएगा बारा बारा और बारा चाल देखो तो इसके 24 और पॉस्पोलिपिट प्रोटीन रेश्यों इनके मॉडल के पर बलत थोड़ी क्या है डाइनमिक जब कोई चीज़ मुवी नहीं करेगा तो डाइनमिक क्या साथ तो यह थी हो पॉइंट में यह गला है और 75-100 राइनमिक यह इनकी पाते देगी थी तरही वाले पॉइंट ही है यह और यह और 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 क्या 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 अखर राद इनकी इनकी देगी थी तरह हो ना वह थारी बाते में लोमर एंट पॉमर निरम है बस प्लादमा यह उनकी सिक करके बता रहे हूं कि कहीं निकों